हेलो फ्रेंड्स, बहुत स्वागत है आपका आज के इस सेशन में। हम स्टडी कर रहे थे variation of acceleration due to gravity, जिसमें हम हाइट और डेप्थ के इफेक्ट को पहले ही देख चुके हैं। आज हम देखेंगे कि gravitational acceleration पर अर्थ के रोटेशन का और शेप का क्या इफेक्ट आता है। अर्थ के रोटेशन और उसके शेप की वजह से acceleration ड्यू टू ग्रेविटी में क्या चेंजेस आएँगे, ये हमें आज के इस सत्र में देखना है फ्रेंड्स। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, effect of rotation around polar axis and shape of earth on gravitational acceleration. यानी polar axis के अराउंड अर्थ के रोटेशन का स्मॉल जी पर क्या इफेक्ट होगा एंड अर्थ के शेप का स्मॉल जी यानी gravitational acceleration पर क्या इफेक्ट होगा, हम स्टडी करने जा रहे हैं। Friends, rotation around the polar axis, इसका इफेक्ट gravitational acceleration पर देखने के लिए हमें एक टर्म बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए और वो है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। इसलिए यहाँ हमने स्टार्टिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस से ही की है। फ्रेंड्स, नॉर्मली आपने जो ज्योमेट्री पढ़े हैं बच्चों, बच्चों ने, वो आप लोग देखते आए हैं कि, अ, किस तरह से हम एक्स, वाई और जेड ये कोऑर्डिनेट एक्सिस लेकर के इसका एक सिस्टम बन गया। कहीं हम टू डायमेंशनल लेते हैं तो एक्स वाई एक्सिस, जब हम थ्री डायमेंशनल लेते हैं तो एक्स वाई जेड एक्सिस, इस तरीके से सिस्टम एक बन जाता है इन एक्सिस का। और ये सिस्टम को जब हम एक साथ कंसीडर करते हैं, यानी पूरा एक्स वाई जेड एक्सिस का कोऑर्डिनेट सिस्टम हमने ले लिया, इसी को हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहेंगे। A system of coordinate axis which defines the position of a particle or an event in two or three dimensional space is called a frame of reference. यानी सीधा सा है, a system of coordinate axis जिसे यूज करके आप किसी ऑब्जेक्ट का पोजीशन या किसी इवेंट को आप एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसे सिस्टम को आप कहते हैं frame of reference. Friends, earth के केस में अब हम आते हैं। इससे पहले हम लोगों ने जहाँ भी देखा कि स्मॉल जी यानी gravitational acceleration किस तरीके से वेरी करता है, तो वहाँ हमने हाइट का इफेक्ट देखा और डेप्थ का इफेक्ट देखा।
आज हम रोटेशन का इफेक्ट देखने जा रहे हैं और इन सभी केसेस में चूंकि अर्थ अप्रोक्सीमेटली स्फीयर है तो हमने उसे एक स्फीयर ही मान करके सारे कैलकुलेशन किए हैं। आज जब हम रोटेशन के इफेक्ट को देखेंगे, वहां भी हमने अर्थ को एक स्फेरिकल शेप ही दिया है, स्फीयर माना है हमने अर्थ को। अब फ्रेंड आप इमेजिन कीजिए कि जिस बॉल से आप खेलते हैं, आप सोच लीजिए आपके पास एक बॉल है और बॉल को आपने रेस्ट पे रखा है, इस स्फेरिकल बॉल को आपने रेस्ट पे रखा हुआ है, यानी नो मोशन, ना रोटेट कर रहा है ना स्ट्रेट आपका स्ट्रेट लाइन पे मोशन कर रहा है, किसी भी तरीके के मोशन नहीं हो रहे हैं। तो अभी तक हमने अर्थ को इसी तरीके से लेकर हाइट और डेप्थ वाले इफेक्ट को हमने देखा। वहां आप देखिएगा कि आपने किसी भी तरीके के मोशन को कंसीडर नहीं किया, जबकि जो acceleration ड्यू टू ग्रेविटी है स्मॉल जी, उस पर अर्थ के rotational motion around the polar axis का बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। अब polar axis क्या है फ्रेंड्स, ये स्फेरिकल शेप में अर्थ हो गया, इसके दोनों पोल को हम मिला दें तो जिस लाइन से आप इन्हें मिलाते हैं, ज्वाइन करते हैं, इसी लाइन को आप polar axis कहते हैं और इसी polar axis के अराउंड हमारा अर्थ रोटेट करता है। तो ये जो डायरेक्शन दिखाई गई है इसके रोटेशन की डायरेक्शन है। जब ऑब्जेक्ट रोटेट करता है तो आप वहां एंगुलर वेलोसिटी की बात करते हैं फ्रेंड्स। तो अर्थ इस एक्सिस के अराउंड, यानी ये अगर एक्सिस है तो इसके अराउंड ऐसे हमारा अर्थ रोटेट कर जाएगा। स्फीयर के बीच से आप ये एक्सिस निकालेंगे और ये स्फीयर हमारा रोटेट कर रहा है, ये रोटेश, रोटेशनल मोशन इस अर्थ में होगा। तो जब हमारा अर्थ इस एक्सिस के अराउंड रोटेट करेगा तो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, आप लीनियर और एंगुलर वेलोसिटी से पहले से परिचित हैं। एंगुलर वेलोसिटी जो कि एक वेक्टर टर्म होगा, ओमेगा आएगी और इस ओमेगा की डायरेक्शन वाई एक्सिस के अलोंग ही होगी। यहां देखिए ये ओमेगा की डायरेक्शन को शो कर दिया है, यानी जो polar axis है उसी के पैरेलल ओमेगा की डायरेक्शन होगी। फ्रेंड्स अगर हम इस अर्थ को एक रेस्ट पे रखा हुआ स्फीयर माने, जैसा कि आपने हाइट और डेप्थ वाला केस स्टडी करते समय किया है कि जी पर हाइट का इफेक्ट और जी पर डेप्थ का इफेक्ट, तो अर्थ को अगर हम एक रेस्ट पे रखा हुआ स्फीयर माने, उस केस में हम इसका एक्स वाई और जेड एक्सिस जो मानते हैं, तो ये एक्स वाई जेड एक्सिस का एक सिस्टम जो है ये एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस बना देगा।
यानी ये कैसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा? Frame of reference on rest. अब आप इमेजिन करिए कि अर्थ तो हमारा रोटेट करेगा, तो अर्थ पे ये जो एक्स वाई जेड एक्सिस हैं, हम अगर इनको भी रोटेट करता हुआ माने अर्थ के साथ साथ ही, तो ये रोटेटिंग अर्थ पर एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस बना तीनों एक्सिस से मिलकर के, जिसे हम एक्स डैश, वाई डैश और जेड डैश कह सकते हैं। ये हमारा रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो जाएगा। यानी एक तो रेस्ट पे जो अर्थ लिया उसके लिए हमने frame of reference at rest ले लिया, और दूसरा जब हमारी अर्थ रोटेटरी मोशन कर रही है उस केस में जो सिस्टम ऑफ कोऑर्डिनेट एक्सिस हमने लिए तो उसने हमें दे दिया एक रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब फ्रेंड्स आप इमेजिन करिए, मान लीजिए हमने यहाँ पे एक रेस्ट पे अर्थ बनाया और इसको हमने रोटेट करा दिया, तो एक रेस्ट पे frame of reference X Y Z और दूसरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो कि रोटेटिंग है। अब आप इमेजिन करिए कि इस रोटेटिंग अर्थ पे, रोटेटिंग अर्थ के ऊपर पी पॉइंट पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यानी रोटेटिंग अर्थ पर रेस्ट पर है, यानी वो अर्थ के साथ साथ ही मूव कर रहा होगा। और दूसरा जो नियर बाई हमने लिया, यानी रेस्ट पर फ्रेम ऑफ रेफरेंस, हमने अर्थ को सिंपल एक रेस्ट पर गोला मान लिया, वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस हमने लिया। अब अगर observer rest frame of reference पर है और वो इस रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर रखे हुए, यानी पी ऑब्जेक्ट इस रोटेटिंग फ्रेम में रेस्ट पर है, इसको ऑब्जर्व करे तो रेस्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस से उसे पी ऑब्जेक्ट मूव करता हुआ दिखेगा। लेकिन अगर वही ऑब्जर्वर भी इस रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में आ जाए, जो अर्थ रोटेट करा रहे हैं हम उस पर आ जाए, तो उसे ये पी ऑब्जेक्ट रेस्ट पर लगेगा। यानी ऑब्जर्वर का फ्रेम ऑफ रेफरेंस जैसे ही हम बदल देते हैं, हमारा ऑब्जेक्ट की रेस्ट और मोशन की कंडीशन बदल जाती हैं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल इसी तरीके से रेस्ट और रोटेशन के कारण एक्सीलरेशन पर भी इफेक्ट आता है। यानी अगर हम रेस्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस से gravitational acceleration जी को देखें तो अलग वैल्यू मिलेगी, और वही gravitational acceleration को अगर हम रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस के संदर्भ में निकालें तो अलग वैल्यू उसकी आएगी, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी। हमें यही इफेक्ट देखना है। अब अगर हम रेस्ट पर अर्थ को लेते हैं, हम इसको रेस्ट पे मान लें तो रेस्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देखें, उस केस में आपको मालूम है कि acceleration due to gravity vertically downward आता है। अब वर्टिकल डायरेक्शन क्या है फ्रेंड्स? अर्थ सरफेस पे आप जहां भी खड़े हो जाएं, यहां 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 कहीं भी खड़े हो जाएं, अर्थ आपको अपने सेंटर की ओर अट्रैक्ट करती है।
और जिधर अर्थ अट्रैक्ट कर रही है वही वर्टिकल डायरेक्शन है। यानी अगर P point पर ऑब्जेक्ट है तो उस ऑब्जेक्ट को अर्थ अपने सेंटर की ओर ऐसे अट्रैक्ट करेगी, इसी डायरेक्शन में acceleration ड्यू टू ग्रेविटी आएगा, जबकि अर्थ रेस्ट पर है। तो इस केस में ये हमने स्मॉल जी की direction towards the centre O दिखाया है। लेकिन अगर ये रोटेट, रोटेशनल मोशन भी इसकी कंसीडर कर लें, यानी अब हम रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में P को ले रहे हैं, उस केस में इसके सेंटर की ओर ना लग करके स्मॉल जी किसी और डायरेक्शन में लगेगा और उसका मैग्नीट्यूड भी डिफरेंट आएगा, तो उसे हमने जी डैश से शो कर दिया है। और ये रही वर्टिकल डायरेक्शन, जबकि अर्थ को हमने रेस्ट पे लिया तो अर्थ के सेंटर की ओर जो लाइन जा रही है वो वर्टिकल डायरेक्शन है, ये हमने आपको अभी एक्सप्लेन किया। ओपी अर्थ का रेडियस है, एवरेज रेडियस हमने यहाँ स्फीयर ले लिया है, इसलिए हमने रेडियस आर दिखा दिया है। अब फ्रेंड्स पी पॉइंट पर object rotating frame of reference में रेस्ट पर है, यानी रोटेटिंग अर्थ के ऊपर ये रखा हुआ है। तो कायदे से तो जब हमारा ये अर्थ इस रोटेशनल मोशन करेगा तो ये पी ऑब्जेक्ट भी सेम एक्सिस के अराउंड सर्कुलर पाथ पर मूव करेगा। इस सर्कल को हमने यहां से दिखा दिया है। उस केस में ये पी ऑब्जेक्ट जिस सर्कुलर पाथ पर मूव करेगा उस सर्कल का रेडियस यहां से देखिए, ये आर एन से हमने शो किया है, आर एन आएगा उस सर्कल का रेडियस। अब फ्रेंड्स देखिए ये एक्स एक्सिस के साथ ओपी की जो लाइन ड्रॉ की, इनके बीच एंगल बना ये फाई, ये एंगल फाई है, तो देखिए ये और ये एंगल इक्वल होने चाहिए, यानी P O X and O P Q angle equal आएंगे, इसलिए ओ पी क्यू भी फाई के इक्वल हमने ले लिया है। ये दोनों एंगल हमने यहाँ पे फाई ले लिए हैं। और फ्रेंड्स अब अगर हम ये कैलकुलेट करें आर एन को, आप चाहें तो आर के टर्म्स में भी कैलकुलेट करके लिख सकते हैं। अभी आगे हमने इसका कैलकुलेशन लिया है। आप आर को दो पार्ट में ब्रेक करते हैं, R cos theta and R sine theta. तो ये कॉस थीटा वाला कंपोनेंट आर एन के लिए यूज किया जाएगा। तो ये टर्म्स फ्रेंड्स हमें मिल गए हैं। अब इस डायग्राम को आपने समझ लिया है, साथ ही ये देख लिया कि P पॉइंट पर जो भी object rotating frame of reference में रखा हुआ है, यानी रोटेटिंग फ्रेम में रेस्ट पर है, वो भी एक्चुअली वो सर्कुलर पाथ पर चल रहा है। और सर्कल पर जब चलेगा तो उसे सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा।
यानी यहाँ पे पी ऑब्जेक्ट जिसे हमने टाई नहीं किया, बांधा नहीं है, तो सर्कुलर मोशन में आप एक बार जाकर देखिएगा कि ऐसे ऑब्जेक्ट एक आउटसाइड डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी फील करते हैं। तो ये पी पर लगने वाला सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की मैग्नीट्यूड हमने रिप्रेजेंट किया है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। आप जानते हैं सेंट्रीपिटल से अपोजिट डायरेक्शन में लेकिन इक्वल मैग्नीट्यूड का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, इसलिए इसकी वैल्यू आ गई M R N omega square. R N of course ये वाला है रेडियस जिसे हम आर के टर्म्स में लेंगे तो आर कॉस फाई निकल के आएगा। तो फ्रेंड्स ये डायग्राम आपने समझ लिया और यहाँ हमने बात की टू फ्रेम ऑफ रेफरेंस की, एक frame of reference at rest और दूसरा रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस। आपने देखा कि अगर ऑब्जर्वर रेस्ट पे है तो अलग कंडीशंस मिलती हैं वेलोसिटी की, एक्सीलरेशन की, और अगर हमारा ऑब्जर्वर ही रोटेटिंग फ्रेम पर आ जाए तो अलग कंडीशंस मिलती हैं। और इन दोनों ही फ्रेम ऑफ रेफरेंस से चूँकि हमने सेम ऑब्जेक्ट की वैल्यूज को स्टडी किया है, चाहे वो वेलोसिटी के टर्म्स में स्टडी करें या acceleration के टर्म्स में, तो दोनों में से जो वैल्यूज हमने नोट किया होगा यानी ऑब्जर्वर ने नोट किया है, उनको रिलेट करता हुआ हम इक्वेशन भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ हमने acceleration के लिए इक्वेशन यूज किया है, एक रेस्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस और एक रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अगर रेस्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देखने पर सेम ऑब्जेक्ट का acceleration ए आता है और रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में उसी ऑब्जेक्ट का acceleration ए डैश आता है। रोटेटिंग फ्रेम में हमारा ऑब्जेक्ट we dash velocity से मोशन कर रहा है, याद रखिएगा डैश वाला रोटेटिंग फ्रेम के लिए है, तो ये we dash उसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में, और जिस सर्कुलर पाथ पर ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है अगर उसका रेडियस है आर, तो ये रिलेशन आता है इन टर्म्स के बीच में। इस रिलेशन का डेरिवेशन हमने यहाँ नहीं किया क्योंकि हमारा एम इसको डिराइव करना नहीं है, बल्कि acceleration ड्यू टू ग्रेविटी पर अर्थ के रोटेशन का इफेक्ट हमें स्टडी करना है, तो हम इस इक्वेशन को डायरेक्टली यूज करेंगे। आप इस इक्वेशन को याद रखेंगे। अब फ्रेंड्स अर्थ के केस में हमने कह दिया रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में पी पॉइंट पर हमारा ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, तो अगर हमने यहाँ रेस्ट पर कह दिया तो ऑफकोर्स इस केस में हम we dash को जीरो कर देंगे।
तो फ्रेंड्स ये वाला जो टर्म आया, यानी रोटेटिंग फ्रेम में ऑब्जेक्ट की मोशन की वजह से ये जो टर्म आया, इसको हम कोरियोलिस टर्म कहते हैं। चूँकि acceleration के लिए इक्वेशन है तो ये acceleration ही होगा। acceleration को हम acceleration से ही ऐड कर सकते हैं, वेलोसिटी को वेलोसिटी से ही ऐड करेंगे। तो चूँकि acceleration में टर्म्स एडेड हैं, यानी ये acceleration होगा हमारा, इसको नाम देते हैं कोरियोलिस acceleration. लेकिन रोटेटिंग फ्रेम में हमारी बॉडी रेस्ट पर है, इसलिए v डैश ज़ीरो हो जाएगा, और जब v डैश ज़ीरो है तो हमारे अर्थ वाले केस में कोरियोलिस acceleration यहाँ जो हमने केस लिया उसमें ज़ीरो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इतनी चीजें आपको क्लियर हो गई हैं। अब हम आगे चलते हैं। अर्थ के लिए सेम इक्वेशन जो हमने ये लिया, इसको हम acceleration ड्यू टू ग्रेविटी के लिए यूज करें, और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि रेस्ट पे जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है उसमें acceleration ड्यू टू ग्रेविटी ये वाला स्मॉल जी, और जब हम रोटेटिंग इफेक्ट ले रहे होंगे तो acceleration due to gravity g dash, यानी ए डैश की जगह जी डैश और ए की जगह हम जी ले लेंगे, स्मॉल are की जगह आर एन ले लेंगे, ओमेगा की जगह ओमेगा ही रखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा। यहाँ एक चीज और बता दें कि ऑफ कोर्स ये सारे वेक्टर टर्म्स ही हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन की बात नहीं होनी चाहिए। अब अगर हम आगे आ जाते हैं और इसमें आप देखें कि हमने ए की जगह जी ले लिया, ए डैश की जगह जी डैश लिया, आर की जगह आर एन ले लिया है। अब आप देखिए कि आर एन का जो मैग्नीट्यूड निकालना था, अभी हमने आपको बताया था आर कॉस फाई, ये टर्म हम यूज करेंगे। ये सारी चीजें इस इक्वेशन में हम अप्लाई कर दें तो we dash को जीरो कर दिया, इसकी जगह जी आ गया, यहाँ जी डैश आ गया, यहाँ आ जाएगा omega cross omega cross R N. तो फ्रेंड्स ये टर्म हमें मिल गया। अब आर एन की जगह आर कॉस फाई हमें लेना है, इनको हम पार्ट्स में ब्रेक करेंगे। देखिए हम कैसे कैसे पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। आपने जहाँ वेक्टर पढ़ा होगा वहाँ आप जानते होंगे कि सभी जितने भी वेक्टर्स हैं उनको हम कंपोनेंट्स में ब्रेक कर सकते हैं, आई जे के कंपोनेंट्स। आई कंपोनेंट जो आई डायरेक्शन है वो एक्स का यूनिट वेक्टर है, जे वाई का यूनिट वेक्टर है, इसी तरह के जेड का यूनिट वेक्टर होता है। यहाँ हम टू डायमेंशनल केस ले रहे हैं, इसलिए हमने सिर्फ आई और जे वेक्टर को ही यूज कर लिया है। जहाँ जरूरत पड़ेगी वहाँ आप के वेक्टर को यूज कर सकते हैं। यहाँ हमें आई और जे वेक्टर की ही जरूरत पड़ रही है अभी।
तो फ्रेंड्स अब इस जी को हम कंपोनेंट में अगर ब्रेक करें तो इस डायग्राम से देखिए आप, ये जी हमारा इस डायरेक्शन में है, इसके कंपोनेंट करें तो एक ये कंपोनेंट और एक ये ये एक्स कंपोनेंट ये वाई कंपोनेंट। लेकिन आप जानते हैं ये अंदर की तरफ डायरेक्शन है, यानी इसका एक्स कंपोनेंट इधर जाएगा पी से क्यू की तरफ और वाई कंपोनेंट इधर जाएगा। That means x component भी माइनस एक्स डायरेक्शन में और वाई कंपोनेंट भी माइनस वाई डायरेक्शन में। इसलिए जी के जो दो कंपोनेंट हमने लिखे, तो एक तो जी कॉस फाई जो एक्स डायरेक्शन वाला और जी साइन फाई जो कि वाई डायरेक्शन का कंपोनेंट, उनकी डायरेक्शन क्योंकि ये वेक्टर है तो एक्स कंपोनेंट का डायरेक्शन यूनिट वेक्टर आई से और वाई कंपोनेंट का डायरेक्शन यूनिट वेक्टर जे से। दो वेक्टर्स जब एक्स और वाई डायरेक्शन वाले हम ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट वेक्टर जी मिलेगा, लेकिन माइनस साइन के साथ। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं कि आई तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर है, जब माइनस लगाएँगे तब वो नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि यहाँ जी के कंपोनेंट माइनस एक्स और माइनस वाई डायरेक्शन में है। तो इस तरह से ये पूरा इस जी के लिए हमने रिप्रेजेंट किया एक्स और वाई कंपोनेंट के टर्म्स में। माइनस, अब यहाँ देखिए ओमेगा हमारा ये वाई डायरेक्शन के पैरेलल, हमने वाई में लिया है polar axis, तो ये वाई डायरेक्शन के पैरेलल है, यानी ओमेगा के लिए यूनिट वेक्टर हम जे यूज करेंगे वाई डायरेक्शन का। तो जहाँ ओमेगा है वहाँ omega j cross omega j cross, अब ये आर एन, आर एन कितना था मैग्नीट्यूड, आर कॉस फाई, और आर एन की डायरेक्शन क्या है, सेंटर से बाहर की तरफ, यानी पॉजिटिव एक्स, तो इसे हमने आई लिया, यहाँ माइनस आई हमने नहीं लिया। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, इस वाले टर्म को ऐसे ही लिख दिया, और इसमें देखिए ये ओमेगा, ओमेगा ये मैग्नीट्यूड है, तो omega into omega omega square, ये आर मैग्नीट्यूड है, आर आ गया, कॉस फाई भी मैग्नीट्यूड है। अब ये बचा J cross J cross I. आप जानते हैं अगर आपने वेक्टर प्रोडक्ट पढ़ा है कि आई क्रॉस जे के बनता है, और अगर जे क्रॉस आई है तो वो माइनस के बनेगा, तो यहाँ बचा जे क्रॉस आई, तो ये बचे बनेगा माइनस के, तो माइनस माइनस को प्लस करके लिख दिया और बचा के, यानी जे क्रॉस के यहाँ पे आ गया। अब जे क्रॉस के क्या हो जाएगा, आई। एक बार फिर देखिए, जे क्रॉस आई बचा वो हो जाएगा माइनस के, उसका माइनस इस माइनस के साथ लेके प्लस कर दिया, तो अब ये बचा जे क्रॉस के और J cross K is I.
अब देखिए ये आई का टर्म बन गया और यहाँ ये आई का टर्म है, तो आई वाला टर्म एक साथ ले लिया, ये आया, और जे वाला टर्म एक साथ कर दिया। तो ये जी डैश यानी जो रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में acceleration ड्यू टू ग्रेविटी होना चाहिए वो हमें यहाँ से मिल गया इन वेक्टर नोटेशन, जिसका एक्स कंपोनेंट ये और वाई कंपोनेंट ये है। अब अगर हमें इस जी डैश का मैग्नीट्यूड चाहिए तो आप जानते हैं अगर हम लिखते हैं a is equal to, कोई वेक्टर हमारे पास अगर है a is equal to, vector a is equal to A x unit vector I plus A y unit vector j, ऐसा कुछ आप लोगों ने पढ़ा है पहले। अब अगर हमें इस ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए तो आप करते हैं under root of A x square plus A Y square. वही चीज हम यहाँ भी अप्लाई कर दें तो इस जी डैश का मैग्नीट्यूड, जी डैश वेक्टर का मैग्नीट्यूड जी डैश मिल जाएगा हमें, जिसमें ए एक्स की जगह ये पार्ट हमें लेना है और ए वाई की जगह ये वाला पार्ट लेना है। तो इसका स्क्वायर किया, ऑफकोर्स माइनस का स्क्वायर होगा तो माइनस का स्क्वायर करके प्लस हो जाएगा, इसलिए इसका स्क्वायर आ गया। यहाँ भी माइनस का स्क्वायर होगा तो माइनस का स्क्वायर होके प्लस हो जाएगा, इसलिए हमने इस माइनस को छोड़ दिया, वो अपने आप माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। फिर इसको ओपन किया, A minus B whole square का फॉर्मूला लगा के इसको हमने ओपन कर दिया, A square plus B square minus two A B, A into B, ये किया, प्लस इसका स्क्वायर लिखा। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये जो ओमेगा टर्म है, एंगुलर वेलोसिटी अर्थ की है, ये वेरी स्मॉल टर्म होता है, तो उसका पावर फोर तो वेरी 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 स्मॉल हो जाएगा, इसलिए इस टर्म को आप इग्नोर कर सकते हैं। जैसे ही इस टर्म को आप इग्नोर करेंगे, आपके पास कौन सा टर्म बचा, ये बचा, ये बचा और ये। अब इस टर्म में और इस टर्म में देखिए जी स्क्वायर कॉमन ले लें तो sine square phi plus cos square phi जो कि हो जाता है वन। तो जी स्क्वायर ब्रैकेट में sine square phi plus cos square phi one हो गया, तो बचा सिर्फ जी स्क्वायर और ये वाला टर्म बचा। तो यहाँ से हमें जी डैश की ये वैल्यू मिल गई। इसे भी हम कुछ स्टेप्स थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें जिससे हम कई और बातें भी स्मॉल जी के बारे में एक्सप्लेन कर सकें। तो फ्रेंड्स अगले स्टेप में हमने क्या किया, इसी टर्म को सॉल्व करने के लिए इसकी पावर अंडर रूट है तो अंडर रूट हटा के आप पावर वन बाई टू लिख सकते हैं, इस पूरे की पावर वन बाई टू। और अगर यहाँ से हम जी स्क्वायर कॉमन निकालना चाहें तो यहाँ तो जी स्क्वायर है पर यहाँ नहीं है, इसको स्क्वायर करना है तो जी स्क्वायर अपॉन जी लिख सकते हैं आप, और जी स्क्वायर कॉमन निकाल दे तो अब ब्रैकेट में क्या बचेगा, one minus two omega square R cos square phi upon g, ये बचेगा, और होल की पावर वन बाई टू, तो जो जी स्क्वायर बाहर गया है उसकी पावर वन बाई टू है तो वो जी में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी ये जी आ गया और बाकी रिमेनिंग टर्म ये आ गया। इसको सॉल्व कर लिया हमने। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप पे अगर हम चलें तो इस टर्म को सॉल्व करने के लिए बाइनोमियल एक्सपेंशन, जो कि पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, उसी को हमने अप्लाई किया है। एक बार यहाँ रिमाइंड कर लीजिए, one plus x to the power n is equal to one plus n x plus n n minus one x square by factorial two and so on. इस तरीके से पूरी सीरीज आती है। लेकिन अगर ये x very very less than one है तो हायर ऑर्डर वाले टर्म्स आप इग्नोर कर देते हैं और आप सिर्फ लेते हैं one plus x to the power n is equal to one plus n x. इस केस में ओमेगा वेरी स्मॉल है, इसलिए ओमेगा स्क्वायर भी very small, very very small हो जाएगा और छोटा। ओमेगा लेस देन वन है तो ओमेगा स्क्वायर वन से और छोटा हो जाएगा और इसलिए ये टर्म लेस देन वन आता है। और जब ये लेस देन वन आता है तो यहाँ बाइनोमियल एक्सपेंशन हम लगा सकते हैं, यानी वन प्लस एन एक्स, और यहाँ माइनस है तो वन माइनस एन यानी one by two into x, ये ले लेंगे। जैसे ही अप्लाई करेंगे ये टर्म आ गया। अब g को इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दें, आप कर सकते हैं मल्टीप्लाई, तो g dash is equal to g minus omega square r cos square phi आपको मिल गया। Now, using this equation, we may explain the effect of rotation around the polar axis and shape of the earth on gravitational acceleration. Friends, rest पे अगर हमारा अर्थ होता तो acceleration due to gravity g आती है, लेकिन जब वो रोटेशनल मोशन करने लगता है तो apparent acceleration due to gravity हमें मिलती है जी डैश, जिसकी ये वैल्यू हमें मिली। अब यहाँ से आप देखिए, आपको सीधे से पता चलता है कि अगर अर्थ रोटेट कर रही है यानी ओमेगा जीरो नहीं है, एंगुलर वेलोसिटी प्रेजेंट है यानी अर्थ रोटेशनल मोशन कर रही है, यानी ओमेगा जीरो नहीं है। और जब हमारा ओमेगा जीरो नहीं है तो उस केस में फ्रेंड्स ये टर्म प्रेजेंट होगा, यानी जी डैश कैसे मिलता है, जी में से कुछ वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर, स्पिन की वजह से acceleration due to gravity reduce हो रही है। जो रेस्ट पे था उसमें से कुछ माइनस किया तब हमें मिला apparent acceleration due to gravity in case of rotating earth, यानी g dash is always less than g if the earth is rotating.
तो जी की वैल्यू घट जाती है रोटेशन की वजह से। इसमें एक टर्म फाई आ रहा है और फाई देखिए आपको बताता है position of the object. Phi आपको ऑब्जेक्ट की पोजीशन बता देता है। यहाँ से देखिए ये एंगल फाई है, अगर पी इक्वेटर पे आ जाता है तो फाई जीरो और पी पोल पे चला जाता है तो फाई 90 डिग्री। तो इक्वेटर पे फाई जीरो और कॉस जीरो डिग्री होता है वन मैक्सिमम वैल्यू और कॉस 90 डिग्री होता है जीरो। यानी जब पोल्स पे हमारा ऑब्जेक्ट चला जाएगा तो ये वाला टर्म कॉस 90 डिग्री जो है जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म खत्म हो गया, यानी कुछ भी माइनस नहीं होगा, तो एपेरेंट acceleration मैक्सिमम होगा पोल्स पे। और जब वो इक्वेटर पे आ जाता है तो फाई जीरो हो गया। देखिए फ्रेंड्स, जब वो इक्वेटर पे आ रहा है यानी यहाँ पे आ गया तो फाई जीरो हो गया, तो इक्वेटर्स पे फाई जीरो डिग्री यानी कॉस फाई की वैल्यू वन हो जाएगी, तो ये मैक्सिमम हो गया। तो माइनस जिसको कर रहे हैं वो मैक्सिमम है, यानी जी डैश मिनिमम। तो इक्वेटर्स पे apparent acceleration due to gravity minimum और पोल्स पे मैक्सिमम हो गई ड्यू टू स्पिन। यहीं पे फ्रेंड्स देखिए, अगर अर्थ को तो हमने स्फीयर माना है, अगर ये एग्जैक्ट स्फीयर नहीं होता तो जैसे ही कॉस फाई को आप जीरो करेंगे, फाई सॉरी फाई को आप जीरो करेंगे यानी इक्वेटर्स पे आएँगे तो कॉस फाई तो वन होगा ही। साथ ही आप जानते हैं कि थोड़ी सी अर्थ शिफ्टी हो जाती है तो इक्वेटर्स पे रेडियस ज्यादा होता है और पोल्स की साइड जाते हैं तो रेडियस कम हो जाता है। अगर इस इफेक्ट को भी आप इंक्लूड करें तो जैसे ही ये वाला कॉस फाई जीरो होगा, यानी कॉस जैसे ही फाई जीरो होगा कॉस फाई वन हो जाएगा, साथ ही आर की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी, यानी ये टर्म बहुत बड़ा हो जाएगा जिससे इक्वेटर्स पे जी डैश और घट जाएगा। तो शेप का भी इफेक्ट यही है कि वो इक्वेटर्स पे apparent acceleration due to gravity को कम कर रहा है और पोल्स पे ज्यादा कर रहा है। और स्पिन का भी इफेक्ट यही है कि इक्वेटर्स पे acceleration ड्यू टू ग्रेविटी कम आएगा और पोल्स पे ज्यादा, यानी इक्वेटर्स पे acceleration due to gravity minimum और पोल्स पर मैक्सिमम। एक बार फिर डायग्राम में देख लीजिए, कंफ्यूज नहीं होंगे। इक्वेटर ये है और पोल ये है, इक्वेटर पे मिनिमम और पोल्स पर मैक्सिमम।
यहाँ पर मिनिमम और यहाँ पर मैक्सिमम, यहाँ मिनिमम, यहाँ मैक्सिमम, ये आपको मिल रहा है। इसी तरह से शेप का इफेक्ट हम सीधे से एक सिंपल फॉर्मूले से भी देख सकते हैं। आपने पहले पढ़ा है small g is equal to capital G M E upon R square, और अभी हमने देखा कि इक्वेटर्स पे रेडियस ज्यादा होता है मैक्सिमम, और अगर ये डिनोमिनेटर मैक्सिमम हो गया तो ये मिनिमम हो जाएगा, और पोल्स पे आर की वैल्यू मिनिमम हो जाएगी, इसलिए पोल्स पे जी मैक्सिमम। तो शेप का इफेक्ट हम यहां से बता सकते हैं और स्पिन का इफेक्ट यहां से बताते हैं, लेकिन यहां भी हम चाहें तो हम शेप के इफेक्ट को कंसीडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो था आपने देखा कि एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पर अर्थ के रोटेशन का क्या इफेक्ट होता है अराउंड द polar axis, और अर्थ के शेप का इफेक्ट क्या होता है, जिसमें आप प्रूव कर पाए, ये इक्वेशन निकाल पाए और इक्वेशन से आपने प्रूव किया कि क्यों रोटेशन की वजह से इक्वेटर्स पे acceleration due to gravity minimum हो जाती है और पोल्स पर acceleration due to gravity maximum हो जाती है। इसी तरह शेप की वजह से भी इक्वेटर्स पर मिनिमम और पोल्स पर मैक्सिमम। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, earth सरफेस पर पोल्स पर acceleration due to gravity is always maximum और इक्वेटर्स पर मिनिमम होगा। तो आज के सत्र में फ्रेंड्स इतना ही। आगे की जानकारी के लिए आगे की वीडियोस देखते रहिए और अगर ये जानकारी आपके लिए फायदेमंद है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.